Welcome back to the vibes, मैं हूं दीक्षा आपके साथ। दोस्तों, प्यार में लोग कुछ खास तोहफे देते हैं, ऐसा तो आपने देखा ही है, सुना ही है। ताजमहल एक ऐसा मॉन्यूमेंट रहा है जिसको एक शौहर ने अपनी पत्नी की याद में बनाया, लेकिन उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? इस मॉन्यूमेंट से जो बिल्कुल मेरे पीछे आप देख रहे हैं, Humayunkamakbara, जिसे हमीदा बानो बेगम ने अपने पति हुमायूं की याद में बनवाया था। और इस बहुत ही खास मकबरे की बहुत सारी खास बातें हैं। ये अपने आप में ताजमहल के लिए एक इंस्पिरेशन बना, यानी एक ऐसा मॉन्यूमेंट है जिसको आज भी इतिहास में देखा जा सकता है, लेकिन ये उतना पॉपुलर नहीं हुआ। क्या खास है इस मकबरे में, क्या खास है इस मॉन्यूमेंट में, आइए जानते हैं इस वीडियो के साथ the vibes with Diksha में।
Humayun tomb में आने के लिए अगर आप मेट्रो का सहारा लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आइए। जोरबाग मेट्रो स्टेशन यहाँ से बहुत पास है और इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जो है मेट्रो स्टेशन यहाँ पर बहुत पास है। उसके साथ साथ आपको इन मेट्रो स्टेशन पर उतरकर या तो ई रिक्शा मिल जाएगा या फिर ऑटो आप कर सकते हैं। कैब चाहें तो कैब भी कर सकते हैं। ई रिक्शा केवल 20 रुपये में मिलता है पर पर्सन और ऑटोज आपसे लगभग 70 से 80 रुपये मांगेंगे। इस मॉन्यूमेंट में एंटर करने की टिकट लगभग 40 रुपये पर पर्सन है, जिसे आप डिजिटली भी ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो टोकन भी ले सकते हैं। लाइन थोड़ी लंबी कई बार होती है वीकेंड्स पे, आप ऑनलाइन बुक कराएंगे तो ज़्यादा आराम रहेगा। बच्चों की टिकट लगभग 15 साल तक के लिए यहाँ पर एब्सोल्युटली फ्री है, जिसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा।
जब आप मेन गेट से एंट्री करेंगे तो अंदर आते ही आपको राइट में ये एक खंबा सा दिखाई देगा और इस पोल पर छोटे छोटे एरोज बने हुए हैं, जहां पर आपको ये साफ दिख जाएगा कि Humayunkamakbara जाने के लिए आपको सीधा जाना है, ईसा खान का मकबरा देखना है तो आपको राइट जाना है, अबू हलीमा के लिए आपको लेफ्ट की तरफ जाना है। ये आपको यहाँ पर डायरेक्शंस लिखी हुई हैं, तो इनको देखकर फिर अपनी डायरेक्शन चेक कीजिएगा। हुमायूं के मकबरे में जाने से पहले जब आप एंटर करेंगे गेट की तरफ से तो बिल्कुल राइट साइड में आपको एरो भी दिखाई देंगे और बोर्ड पर साफ-साफ लिखा होगा ईसा खान का मकबरा। लेकिन ईसा खान आखिर थे कौन? ईसा खान नियाजी जो थे वो शेरशाह सूरी के दरबार में अमीर थे और हुमायूं के मकबरे से लगभग 20 साल पहले इनका ये मकबरा बनाया गया था। अब ये मकबरा इतना खूबसूरत और इतना प्यारा लगता है, आप इसको ध्यान से अगर देखेंगे तो इस पर बहुत सारी मार्बल का काम किया गया है, नक्काशी भी की गई है, उसको एक अलग तरीके की खूबसूरती दी गई है। यहाँ पर कुछ जालीदार तरीके से भी इसको उस दौरान सजाया गया था। लगभग 1547 में इसको बनाया गया था और इसमें जो जालियां दी गई हैं, जो नक्काशी की गई है, और पहले ज़माने में तो इसमें कुछ जूल भी लगाए गए थे, कुछ रत्न भी लगाए गए थे। यहाँ पर एक्चुअली में बहुत सारे लोग रहा करते थे। इस पूरे एरिया में पूरा एक एरिया बसा हुआ था जिसमें बहुत सारे लोग रहते थे, जिसको बाद में इस मकबरे के रूप में तब्दील कर दिया गया।
जब आप इस मकबरे के अंदर की तरफ जाएंगे तो आपको चमकदार टाइलें दिखाई देंगी, जो अब शायद इतनी चमकदार नहीं है क्योंकि बात बहुत पुरानी है। जालीदार खिड़कियां हैं जिनको सजाया गया है इन जालियों से, और अहाता बना हुआ है। अहाते के बिल्कुल वेस्ट की साइड में तीन चौड़ी मस्जिद में बहुत ही विशाल लाल पत्थर का एक सेंटर दरवाजा बना हुआ है। अब ये जो अहाता है बेसिकली यहाँ पर 20वीं शताब्दी के स्टार्टिंग तक भी बहुत सारे लोग रहा करते थे, बहुत सारे लोग यहाँ पर बसा करते थे, उनका घर होता था इसके अंदर। और यहाँ पर ये जो लाल पत्थर का दरवाजा है ये मेन एंट्रेंस हुआ करती थी। हर मुगलिया आर्किटेक्चर में जो मकबरे बनाए जाते हैं वो गुंबद के बीच में बनाए जाते हैं और यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक मकबरा नहीं बना हुआ है, यहाँ पर लगभग 6 मकबरे बनाए हुए हैं। इस जगह की खास बात यह है कि यहाँ पर सिर्फ हुमायूं का मकबरा नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे और भी लोगों के मकबरे हैं जो इम्पोर्टेंट लोग थे मुगलिया सल्तनत में, जो दिल्ली के आसपास रहा करते थे, जिनका अपना एक पावर था, लेकिन वो इतने फेमस नहीं हुए शायद, तो उनके भी मकबरे यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। लगभग 100 के करीब या 100 से ज़्यादा ही यहाँ पर मकबरे कहे जाते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर ईसा खान का जो मकबरा है उसके इस पूरे एरिया में लगभग 6 अलग-अलग कब्रें जो है वो आप देख सकते हैं। हुमायूं के मकबरे की ओर जाते हुए आपको पहले राइट साइड पे दिखेगा बू हलीमा का मकबरा। अब बू हलीमा के बारे में ना ज़्यादा जानकारी कहीं पर भी आपको मिलेगी नहीं, क्योंकि अगर ऐसी कुछ खास इन्फॉर्मेशन होती तो यहाँ पर ज़रूर होती। बू हलीमा के जो मकबरा है और उसके साथ जो बगीचा बना हुआ है उसमें एंटर करने के लिए आपको एक बड़ा सा दरवाज़ा मिलेगा जिसको अरब सराय दरवाज़ा कहा जाता है या गेटवे कहा जाता है। 14 मीटर हाइट का ये दरवाज़ा है और ये बेसिकली एक अहाता बनाया गया था। यहाँ पर वो मजदूर भी रहा करते थे जो Humayun Tomb को बनाने का कार्य कर रहे थे, यानी हुमायूं के मकबरे का बनाने का जो कार्य कर रहे थे वो भी यहाँ पर जो सारे मजदूर थे वो यहाँ पर रहा करते थे। ये दरवाज़ा काफ़ी बड़ा है, जैसे ही आप एंटर करेंगे आपको दिखेगा ये इतना बड़ा दरवाज़ा, लाल पत्थर और सफ़ेद संगमरमर का ये दरवाज़ा बनाया गया है और काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। इसमें झरोखे भी रखे गए हैं, चमकदार कुछ टाइलें भी लगाई गई थी जिसके अब ज़्यादा भाग जो है वो यहाँ पर नहीं दिखाई देंगे, अवशेष दिखाई देंगे। बू हलीमा के मकबरे की तरफ जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको बड़े से गुंबद के बीच में वो मकबरा भी दिखाई देगा और एक दो इमारतें और दिखाई देंगी और साथ में दिखाई देगा एक बड़ा सा बागीचा जो आज भी काफ़ी अच्छा है। ग्रीनरी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है जिसके लिए बेसिकली ये पूरा आर्किटेक्चर जाना जाता है, क्योंकि बगीचों का जो कंसेप्ट था चौकोर स्टाइल में, जो चार बाग स्टाइल में दिया गया था, पहली बार यहीं पर बनाया गया था। पर्शियन आर्किटेक्चर था और उसके लिए काफ़ी फेमस था। तो बगीचे होना यहाँ पर बहुत कॉमन सी बात है, जैसा कि आपने ताजमहल में भी देखा होगा, पहले बहुत बड़ा गार्डन होता है और फिर मकबरा आता है।
1993 में इस टूम को रजिस्टर किया गया था यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की श्रेणी में और इस वर्ल्ड हेरिटेज साइट में एंटर करते ही आपको एक बड़ा सा दरवाजा दिखेगा जिसकी हाइट है 16 मीटर। इसके दोनों तरफ अलग अलग कमरे भी बनाए गए हैं, सेंट्रल पैसेज है और ऊपर की तरफ एक और छोटा फ्लोर है जिसमें कोर्टयार्ड है। बेसिकली यहाँ पर आपको एंट्रेंस में कुछ स्टार्स दिखाई देंगे जो कि मार्बल से बने हुए हैं। 6 साइडेड स्टार्स हैं जो कि मुगल्स द्वारा यूज किए जाते थे अलग अलग ज्वेलरी में भी, और ये उसको काफी कॉस्मिक भी मानते थे। जैसे ही आप Humayun Tomb की तरफ आएंगे तो लेफ्ट साइड में आपको एक छोटा सा म्यूजियम दिखाई देगा। उस बड़े से दरवाजे के एंटर करते ही आप इस म्यूजियम में आएंगे। छोटा सा है और यहाँ पर बहुत सारी डिटेल्स लिखी हुई है बादशाह हुमायूं के बारे में। 1533 में बादशाह नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं ने एक खूबसूरत शहर बनवाने का हुक्म दिया जिसका नाम रखा दीन पनाह, यानी ईमान का आसरा। और हुमायूं सबसे पहले मुगल बादशाह जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के बेटे थे और जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के पिता थे। यहाँ पर आपको लेफ्ट में दिख जाएगा एक मॉडल बना हुआ, बहुत ही अच्छे से इस पूरे एरिया का मॉडल बनाया गया है। आप बाहर से अंदर आएंगे तो काफी समय लगता है घूमने में, लेकिन मेन रोड से एंट्रेंस करके कैसा है ये पूरा मॉडल ये आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। इस म्यूजियम में एंटर करते ही ना एक बहुत खास चीज है, वो है visual history of Humayun's tomb, यानी इस मकबरे की विजुअल हिस्ट्री। यहाँ पर बहुत सारी पिक्चर्स लगी हुई हैं और साल दर साल या फिर कहें कि शताब्दी दर शताब्दी बताया गया है कि इसकी हालत कैसी हुआ करती थी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कुछ खास रेस्टोरेशन का काम कराया गया था लॉर्ड कर्जन द्वारा, ब्रिटिश लॉर्ड थे 1910 में, और उसके बाद इसकी क्या स्थिति थी, और उसके बाद 1997 से 2003 के बीच में आगा खान ट्रस्ट द्वारा बहुत सारे काम किए गए। यहाँ पे रिस्टोर किया गया, इसको बहुत अच्छे से बनाया गया है। इसमें बहुत सारी मिट्टी जो थी वो उठवाई गई है, एक्स्ट्रा मार्बल का काम कराया गया, पौधे वो लगाए गए जो कि मुगल एम्परर को पसंद हुआ करते थे या फिर मुगलिया सल्तनत में काफी फेमस हुआ करते थे। एग्रीकल्चर होता था यहाँ पर, उसको भी साइड पे किया गया और सारी चीजों को मेंटेन करके आज की तारीख में बहुत खूबसूरत स्थिति में आपके सामने है। म्यूजियम कम एग्जीबिशन है ये, और यहाँ पर राइट साइड में आपको दिखाई देंगे वो अवशेष, वो मिट्टी के बर्तन, वो टेराकोटा के अवशेष, वो कुछ ऐसे खिलौने जो कि ईसा खां के टूम की जब खुदाई हो रही थी, जब इसको रिस्टोर किया जा रहा था, तो यहाँ पर ये सारी चीजें मिली थी। और ये सारी चीजें लगभग आज की चीजों जैसी हैं, वो मटके, वो घड़े, वो बर्तन, पर अपने आप में काफी इतिहास समेटे हुए हैं जो बोल रहे हैं कि वाकई हम बहुत पुराने हैं और इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पहला ऐसा मकबरा बना है जो चार बाग का है, जो इस तरीके से आर्किटेक्चर बनाया गया है, तो उसके अवशेष बहुत सारे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे।
मुगलिया सल्तनत के दूसरे शासक हुमायूं की पत्नी ने उनकी मृत्यु के बाद उन्हीं की याद में ये मकबरा बनवाया। अभी मकबरा जो है वो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में पहला मुगलिया मकबरा रहा है। बड़ी इमारत रही है जो कि अपने आप में बहुत कुछ बताती है। इसी को देखकर ही ताजमहल भी बनवाया गया है। बेसिकली यहाँ इस मकबरे को बनाने के लिए पर्शियन आर्किटेक्ट आए थे, बहुत सारे मजदूर लगे थे और ये जो मकबरा है Humayun Tomb है, ये 12,000 मीटर स्क्वायर के प्लेटफॉर्म पर बना हुआ है, जिसकी हाइट है लगभग 47 मीटर। बहुत सारे और भी जो बिल्डिंग्स बनाई गई हैं बाद में मुगलिया सल्तनत द्वारा, वो इसी से मिलती जुलती है। लेकिन इस मकबरे में एक बहुत खास बात है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताई है, वो यहाँ पर लगभग 100 के करीब और भी ग्रेव्स हैं, तभी इसको डॉर्मेट्री ऑफ the Mughals भी कहा जाता है। यहाँ पर व्हाइट मार्बल का इस्तेमाल किया गया है, लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया है, ग्लेज्ड ब्लू टाइल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगी जो कि इस टाइम बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन कुछ कुछ जगहों पर नीले गुंबद में वो दिखाई दे जाएगी। और फाइनली ब्रास का भी काम इस पर किया गया था। हुमायूं के मकबरे तक जाने से पहले जो मेन एंट्रेंस आती है उसके चारों तरफ अगर झरोखों में देखा जाएगा तो ये छोटे छोटे दरवाजे बने हुए हैं और इन दरवाजों के बाहर हर एक जगह पर एक कब्र आपको दिखाई देगी, एक ग्रेव आपको दिखाई देगी। और जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि यहाँ पर 100 से अधिक अलग अलग ग्रेव्स हैं, तो बेसिकली ये वो सारी ग्रेव्स, ये वो सारी कब्रें उन लोगों की है जो मुगलिया सल्तनत में काफ़ी बड़े रुतबे पर होते थे, तो उन्हें एक रिस्पेक्ट देने के लिए ये कब्रें यहाँ पर बनाई गई हैं। हुमायूं की पत्नी बागा बेगम ने इस humayun tomb को हुमायूं की याद में बनाने का जब हुक्म दिया तो इसका बजट काफ़ी ज़्यादा था, लगभग 15 लाख रुपए, और उस दौरान 15 लाख रुपए काफ़ी ज़्यादा होते थे। फिर पर्शियन आर्किटेक्ट को बुलाया गया जिनका नाम था मिराक मिर्जा घियास, जिन्होंने इसकी रचना की अपने सभी टीम के साथ मिलकर। 7 वर्षों का समय लगा। 1565 में इसको बनाना शुरू किया गया था और 1572 में जाकर ये तैयार हुआ। 10 एकड़ में फैला है ये Humayun Tomb, जिसमें रेड सैंडस्टोन, येलो और ब्लैक मार्बल का काफी खूबसूरत काम हुआ है। और इसे यमुना के किनारे सूफी संत nizamuddin auliya की दरगाह के बिल्कुल पास में बनाने का हुक्म दिया गया था, जिसे पूरा किया गया। और जैसा कि मुगल आर्किटेक्चर में काफ़ी फेमस था चार बाग, वैसे ही यहाँ पर भी चार अलग-अलग बाग आप देख सकते हैं। चार बाग आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। ऐसा ही ताजमहल में भी है और ऐसा ही बाकी मुगल आर्किटेक्चर में भी आपको दिखाई देगा। इंडियन सबकॉन्टिनेंट का पहला गार्डन था जो कि टूम गार्डन था, Humayun Tomb. और यहाँ पर एंटर करते ही आपको कुछ फीलिंग ऐसी आएगी ताजमहल जैसी। बिल्कुल कहा जाता है कि इसी से इंस्पायर होकर बाद में शाहजहां ने ताजमहल भी बनवाया। और ताजमहल को जब आप देखेंगे तो बिल्कुल ऐसा ही दिखता है, हालांकि साइज और स्ट्रक्चर बहुत बड़ा है और बारीकियां तो उसमें ज्यादा है। यहाँ पर सुबह से लेकर शाम तक आप आ सकते हैं, सनराइज से सनसेट तक आप यहाँ पर आ सकते हैं। लेकिन जिस दिन फुल मून नाइट होगी तो आप 6 से 9 के बीच में अलग से टिकट लेकर इसको देख सकते हैं, ये और ज्यादा खूबसूरत लगता है।
और ये है आपके बिल्कुल सामने जो आपको दिखाई दे रही है वो है हुमायूं का मकबरा, यानी उनकी कब्र। और यहाँ पर एक बड़ा सा गुंबद के नीचे जो ये पूरा हॉल है ये काफ़ी विशाल है, काफ़ी बड़ा है और ठीक ठाक तरीके से मेंटेन भी किया गया है। यहाँ पर अक्सर वीकेंड्स पे रश ज़्यादा होता है। जब भी आपको लगे कि आप यहाँ पर आना चाहते हैं, खुद आना चाहते हैं, कुछ नया सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं हिस्ट्री से जुड़ा हुआ, तो कोशिश करें वीकडेज में आएँ क्योंकि रश थोड़ा कम होता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर बहुत ही कमाल की फोटोग्राफी करते हुए भी दिखाई दिए हैं। तो आप भी अगर कुछ बेहतरीन शॉट्स लेना चाहें तो यहाँ पर झरोखे और खिड़कियों के बीच में, इन दरवाज़ों के बीच में आकर कुछ बढ़िया शॉट्स ले सकते हैं। हुमायूं के मकबरे से जब आप आगे बढ़ेंगे तो बिल्कुल आगे जाकर एक और दरवाज़ा आएगा और दरवाजे के अंदर एक कमरा है। कमरे में 3 कब्र आपको दिखाई देंगी और ये कब्र है मुगल सम्राट हुमायूं की पत्नी बेगम हमीदा बानो की और उसके बाद सम्राट शाहजहां के बड़े बेटे दारा शिकोह और कई उत्तराधिकारी मुगल सम्राट के थे, जैसे कि जहांदर शाह, फर्रुखसियार, रफ़ीउल दर्जत, इन सबकी कब्रें भी आपको यहाँ पर दिखाई दी जाएंगी। The vibes with Diksha में आज हम आपको लेकर आए Humayun's Tomb और यहाँ पर आपको इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सी बातें आपके साथ शेयर करी हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक भी कीजिएगा और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि नई नई वीडियोस आप तक पहुंच सकें। और एक और बात, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अपने अपनों के साथ। फिलहाल the vibes with Diksha में आज बस इतना ही। होगी फिर से मुलाकात एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara. This is Diksha signing off.